करनाल में हर्ताल पर बैठे आर्टियों ने हर्ताल जारी रखने की धमकी दी है आर्टियों का कहना है कि उपायुक्त ने कोई हल नहीं निकाला तो हर्ताल जारी रहेगी आपको बता दे कि आर्टी अपनी मांगों को लेकर हर्ताल पर बैठे हुए हैं जिसको लेकर करनाल उप भी मांग नहीं मानी है उपायुक निशान कुमार यादव का कहना है कि गेहूं की खरीद को लेकर पहले करनाल जीले में 23 के आसपास केंदर बनते थे लेकिन इस बार लोगडाउन को देखते हुए किसानों को परिशानी ना हो इसके चलते 162 गेहूं खरीद केंदर बनाए रखा जाएगा हमने शेल्टर होम में रहने वाले मजदूरों से भी बात की है अगर कोई मंडी में गेहूं की खरीद के वक्त काम करता है तो उसे काम भी दिया जाएगा और उसके बदले में उचित मजदूरी भी दी जाएगी साते साथ उनकी सानों के लिए बाद में एक की निर्धायत किया जाएगा जिनकी जमीन यमुना नदी के उस पार पड़ती है उसी दिन उनकी गेहूं की खरीद की जाएगी रजनीश चोदरी मंडी जिला परधान ने बताया कि डीसी के साथ मिचिंग हुई है अभी सरकार ने उनकी एक शर्त नहीं मानी उन्हेंने कहा क कि इनके खाते में पेमेंट डाली जाए ना कि सीधा किसान को दी जाए क्योंकि किसान वह आड़ती का हिसाब चलता रहता है देखे एक रिवाच्ट वह वह अभी हमारी बात चल रही है जब तक हमारे स्टेट बॉड़ी को पर फैंसले नहीं होते तब तक कैसे रहेगी सरसो तो आमने खोल दिये सरसो प्रतेज हो रही है जो इसका क्योंका था वह हमने अभी डीसी साब से इमांग किया है कि हमारी जो पेमेंट इन्होंने सरक हाँ भी करनक के धुजारी है म Vyovस्ताओं के बारे में घारी उन्की तयारी और हो जाचा है और जिले में 162 पर सेंटरस बनाये गए हैं इन 162 जगह पे हम purchase करेंगे और सारी व्यवस्था इन प्लेस हैं किसान भाईयों को किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने दी जाएगी सरकार के इस तरह पे आर्टियों की बात हो गई है सब आर्टियों ने आशोशन दिया है कि वो पिशाशन का सरकार का सहयोग करेंगे और हमारी के समय, emergency के समय सभी साथ मिलकर के जितना भी हमारी procurement होनी है उसको complete करेंगे एक दो मुद्धे हैं जो इन्होंने हमारे knowledge में डाले हैं हम सरकार से भी बात करेंगे यह भी regular touch में है मुझे पूरा विश्वास है कि किसी भी तरह की दिक्कत में नहीं आने दी जाएगे देखिए मैं यही कहूंग बताना चाहूंगा कि 20 तारिक जो lockdown की शर्ते और नियम व्यवस्थाइं बनी है वो इसी तरह से चालू रहेंगी 20 तारिक होनवार्ट कुछ चीजों में छूट दी जाएगी वो प्रिशाशन के दो तीन दिन पहले डिटेल में उसकी व्यवस्थाइं बता दी जाएगी जो छूट दी जाएगी वो में जो है उदका उद्देश है वो ग्रामींड शेत्रों में ताकि बेरोजगारी ना बढ़े और वहां जो रोजगार के आवसरुत पन हो उस बारे में है तो जितनी भी ग्रामींड शेत्रों में व्यवसाई गतिविदिया हैं इंडस्ट्रिल जितनी गतिविदिया हैं वो अलाओ की जाएंगी उस बारे में जिला प्रिशाशन के द्वारा डिटेल्ड जो गाइडलाइन्स हैं और जो नौम्स हैं वो सुचित करवा दिये जाएंगे सरसों की खरीद हमारी कल से शुरू हो गई है हमारे 2400 किसान है जिले में जो सरसों मेचेंगे और घरोंडा और इंदरी दो सेंटर बनाए गए हैं मैंने आज खुद घरोंडा जाकर के सरसों की खरीद का निरिक्षन किया परचेज पूरी शांति पूरो अक डंग से व्यवस सब्सक्राइब करें धन्यवाद जबी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिच पलेस राजगराना और इंद फानेस बैंक्वेट ओल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, century air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गार्डना जोती गार्डना जोती गार् बैं